हाई फ्रेंज देखिए आज हमारा क्लेपोट का एक नया स्टॉक आया है और इसमें ज्यादा से ज्यादा स्मोकी स्टॉक ही है देखिए यह सब ज्यादा से ज्यादा स्मोकी में है तो मैं यह स्टॉक आप लोग के साथ शेयर कर रही हूं और आप लोग देख लिजिए यह स् इस गुलग ये जो पीस आप देख रहा है ये भट्टी में डाला गया है लेकिन ये देखिए ये थोड़ा कच्चे जैसा बन गया है इस तरह के पीसेज भी कुछ होंगे हमारे पास क्यूंकि हम जो भी बेक्ट करते हैं एक बार में इसको थोड़े आग में जोकते हैं जिसमे आपको इस तरह के स्मोकी गुलग भी मिलेंगे और ये देखिए ये हाप बेक्ट में है ये थोड़ा मिट्टी जैसा कच्चे में भी है लेकिन कच्चे में स्टॉक बहुत कम है क्योंकि वह हम रखते नहीं है कच्चे का स्टॉक बहुत तूट जाता है ये दो चार पीस करकि आपको पानी में डाल के दिखाऊंगी ये कैसा है और ये देखिए भीग साइस्ती क्लेटपोड ये स्मोकी वाला इस तरह के हाप बेक्ट है जो साइट से थोड़ा स्लाइट्ली स्मोकी होगा और फुल स्मोकी है इसमें मिट्टी का खुश्बू बहुत बहुत अच्छे है क्योंकि आज ही ये बनके आया है तो देखिए ये बहुत अच्छे से बनके आया है और मैं इनको आपको पानी में डालके दिखाऊंगी थीक क्लेपोट हमने इस बाद थोड़ा छोटे साइज में बनाया है क्योंकि बिक साइज में थोड़ा पैकिंग में प्रॉब्लम होता है देखिए ये दो चार तीस आपको ऐसे गुलग कच्छे में मिल जाएगा और मैं इनको पूरा आपको पानी में डालके सब दिखाऊंगी देखिए गुलग भी थ्री टाइप्स का आपको मिलेगा इस पर बेक्ट जैसे हुआ है मैं दिखाती हूं मैं हमेशा बोलती हूं कि आप लोग पूरा मेरे डिसंट वीडियो जो है वो देखके ओडर कीजिए देखिए यह है गुलग है यह कच्चे है यह स्मोकी है और यह नौन स्मोकी हाप बेक्ट है तो देखिए तीन तरह के गुलग आपको इस बार मिल जाएगा मिनी में जो मिनी गुलग है और बिक साइज गुलग हमारा आने वाला है वो भी हमने बननाने के लिए दे दिया है वो भी बहुत जल बनके आएगा, लेकिन अभी हमारे पास बिक साइज गुलक स्टॉक में नहीं है, मिनी गुलक है, आप लोग मिनी गुलक ले सकते हैं, देखिए ये है मिनी गुलक का स्टॉक, स्मोकी हाप बेक सभी है, और ठीक क्ले पॉट ये स्मोकी वाला स्टॉक है, हाड बन जाता है, हाड अगर आपको चाहिए, तो हाड हमारे पास बहुत इजी अबलेबल है, हो जाएगा, ये देखिए यहाप गुलक का स्टॉक रखा है, और गुलक का जो है ये, देखिए, देखिए, ये कितना छोटे-छोटे पिसेस में बनके आता है, छोटे कोई भी मीनी ग्लास, ये शेफ हमने इस बार पहले बनाया है, ये आप लोगों का भीजा हुआ हुआ, फोटो है, कि देखिए ये ग्लास वाला स्टॉक है, ये भी स्मोकी में है, देखिए, यहां पे है, गुलक का सकत है, हाड का वाला स्टॉक है, और ये है, हाड भीग्ड, difak में थोड़ा स्मोकी साइट से है लेकिन इसका स्टॉक हमें जादा नहीं बनाया क्योंकि इसका एक और है इसलिए इसको बनाया गया है यह सैंपल की तौर पर जाएगा अगर उनको पसंद आया तो बहुत सारे सिक्टर बनाने के लिए आएगा और यहां पर है देखिए स्मोकी मे नौन स्मोकी में दोनों में मिल जाएगा देखिए यह है दिया यह स्मोकी वाला दिया देखिए छोटे एकदम छोटे पीसे में जो दिया है वह हम अभी नहीं बना रहे हैं क्योंकि अभी छोटे पीसे जो दिये होते हैं वह बनाने की थोड़ा टाइम लगता है तो हमने इ लग सकता है वह आपको हाड लग सकता है तो मैं आपको इन सभी को पानी में डाल के अच्छे से वीडियो में बहुत क्लोस से दिखाऊंगी अगर आप लोग को पसंद आए तो यह ऑडर कीजिए था क्योंकि हम दिखा देते हैं देखिए हम बोलेंगे सॉफ्ट है आपको लग लेकिन इस तरह के सॉसर अभी हमारे स्टॉक में हैं देखिए स्मोकी वाले सॉसर इसमें एक दो पीस उन्होंने इस तरह के कच्छे भी आपको मिल जाएंगे आमने कहा ना कच्छे हम बहुत कम रखते हैं अगर आपको चाहिए होगा तो हम बनवा के देंगे उसमें कोई प दोके जी का पार्सर है देखिए अभी इसको ठीक से वेट नहीं किया गया है इनको मिक्स्ट में चाहिए था तो देखिए सॉसर हाप बेट में इस तरह के होगा तो मैं इन सभी को अच्छे से पानी में डालके एक एक पीस आपको दिखा दूंगी कि इसका टेक्स्ट्र क्य है कि जब भी कोई माल स्टॉक हमारे पास आता है हमें भी उसको अच्छे से परकना पड़ता है देखिए यहां पर मैंने यह छोटे वाले गुलक लिया है जो स्मोकी में है स्मोकी डालते है कि आप लोगों को बहुत को लगता है क्या रिक स्मोकी वाला तो पूरा कच्छे म कि स्मोकी डाल रहे हूं देखिए यह भी इसमूकी है साइडसे थोड़ा को गच्छे लग सकता है लख्या स्मोकी हम्ने डाला है इंयोरा दो चार पीश करद बिलेगा दिखिए भी स्मोकी है मैं डाल रही हूंAudi यह देखिए स्मोकी सौसर है यह देखिए मुझ इनी दिया है और मैं एक स्मोकी बिग साइस पॉट डाल रही है यह अब हुआ देखिए कच्छे निद्टी का नहीं बना है यह दिखाने के लिए यह वीडियो है और फ्रेंट्स हमारा फॉरेन का एक क्ले आ चुका है जुसका वीडियो हम बहुत जल्ड शेयर करेंगे उसका अनपैक करके रखा है अभी वो संद्राई हो रहा है उसको फिर हम दिखाएंगे और देखी यह स्मोकी बाला जो है यह आपको कच्छे मिट्टी का नहीं है आप पानी देखिए इसका मतलब है यह बिढम ह Namais और यह कच्छे मिट्टी का नहीं है लेकिन यह तो घुला कद दर्थे हैं यह कच्छे मिट्टी का ध इसको भी आपने भृती में डाला है लेकिन यह एकदम बीटिन ईलार तो यह वा हैं या वह से कम में हिए कि देखिए ए Yuk जैसे यह कच्च नीटी मिट्त जैसा है में यह दिखाते हूं तो यह कच्च का है इसलिए यह देखिए यह पानी से बिगल रहा है इस News सब्सक्रार की पिसे हमारे हाप बेक्ट मिलेगा और कच्छे मिट्टी जैसा भी पीसे समें एक दो पीस डाल सकते हैं क्योंकि हमारे पांस देखिए यहां पर कुछ स्टॉक है इस तरह कि बहुत अर्दी स्मेल आ रहा है इसमें से मैं एकदम नस्दीक से विडियो दिखाने की कोशिश करती हूँ जैसे आप लोगों को अच्छे से दिखाए दे हमारा स्टॉक देखिए और यहां पर जो है स्मोकी वाला देखिए यह सॉप्ट है यह हाड है मैं तोर दूंगी तो यह तूट जाएगा हाथ लगाने से फिर भी मैं आप लोगों को हाँ एक दो पीस तो हम तोर के आपको लोग जरूर जरूर दिखाएंगे देखिए यह गुलब यह स्मोकी में है कि लेकिन इसका आवाज सुनिए यह कोई भी कच्चे मिट्टी का नहीं है पूरा बेक्ट किया हुआ है लेकिन स्मोकी इसमें बहुत अच्छे स्मेल आड़ा है देखिए स्मोकी जिन लोगों को पसंद आता है ना उनको यह पसंद आएगा और जिनको आड़िये देखिए यह दिया गुलब जैसा यह भी एक द कच्चे मिट्टी का दिया भी मंगवाया है यह देखिए सॉसर में इसको भी तोल के आपको देखिए यह कितना सॉप्ट है बोलिए इससे ज्यादा सॉप्ट हम क्या बनाया फ्रेंस मैं हमारी एक रिक्वेस्ट है एक बात सुनिए हमने बबल रैप भी शूरू कर दिया है अभी सभी पार्सल बबल रैप में जाता है मैं दिखाऊंगी आप लोगों को बबल रैप हम कैसे करते हैं तो यह देखिए यह पॉट इतना सॉफ्ट होता है अगर यह पॉट हम पैकिंग करेंगे इस तरह के स्मोकी पॉर्ट देखिए मैं इसको तोड़ा है तो हम आपको इसको बहुत डाटती हो मुझे बहुत प्यार भी करता है आदमी बहुत अच्छा है तो हमारी यह बहुत दिनों से काम कर रहा है तो उसको मैं डाटती हूं अगर उल्टा सिधा बनाता है कुछ देखने में अगर खड़ाब लगता है लेकिन इस बार उसने बहुत अच्छा भी इस तरह के सॉसर इस तरह के दिया सभी मिल जाएगा लेकिन फ्रेंज हमारी एक रिक्वेस्ट है आप लोग जब भी ओर तो हमें अपना टेस्ट बताईए कि में हमारी चाहिए हार्ड में चाहिए तो हम बता देंगी कौन सी शेप में अभी वह आपलेबल है क्योंकि सभी तरह के शेप में सभी तरह के टेस्ट बना के रखना थोड़ा मुश्किल होता है अच्छा ग्लास जो है वह भी मैं एक बार पानी में डाल के आपको दिखा हूँ यह शेप बला ग्लास हमरे पास पहली बारा है दिखिए यह है कि नॉन डिजाइन वाला है यह यह आपको अच्छा लगेगा लेकिन यह सॉफ्ट है क्लेपोट इतना सॉफ्ट होता है ना तो यह तूटने का चांसे बहुत ज्यादा होता है फ्रेंस हम इसका कोई गरांटी नहीं ले सकते कि आपको होल पीस में जाएगा पैकिंग हम दिन ब पूरा लगता है तो आप लोग देख लीजिए यह स्ट्रॉक अभी अभी अविलेबल है आप लोग और कर सकते हैं और जो रिसेंट वीडियो देखके आप लोग और कीजिए ठीक है ओके बाइफ्रेंस रेक्यार